आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हरियाणा सरकार ने जो हाल ही में Grain ATM लगाने की योजना बनाई है, वह कितनी कारगर साबित होगी और उपभोक्ताओं को कितना लाभ होगा। अब सरकारी राशन डिपो के आगे अनाज लेने के लिए उपभोक्ताओं को ना तो लंबी कतार में लगना होगा और ना ही कम राशन मिलने की शिकायत का मौका रहेगा, क्योंकि हरियाणा सरकार अब अपने राज्य के उपभोक्ताओं के लिए Grain ATM स्थापित करने की योजना पर काम कर रही है। हरियाणा के गुरुग्राम जिले में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर भारत का पहला ग्रेन प्रोजेक्ट स्थापित भी कर दिया गया है। Grain ATM लगाने से सरकारी दुकानों से राशन लेने वालों के समय और पूरा माप न मिलने को लेकर तमाम शिकायतें दूर हो जाएंगी। इस मशीन को लगाने का मकसद right quantity to right beneficiary है, यानी वास्तविक लाभपात्रों को अनाज की पूरी मात्रा मिले और समय से हासिल हो। इससे न सिर्फ उपभोक्ताओं को फायदा मिलेगा बल्कि सरकारी डिपो पर अनाज घटने का झंझट भी खत्म होगा। सार्वजनिक वितरण प्रणाली में पहले से अधिक पारदर्शिता आएगी। हरियाणा सरकार का कहना है कि Grain ATM मशीन लगाने से न सिर्फ डिपो संचालकों के लिए अनाज वितरण में मदद मिलेगी, बल्कि इससे लोगों का समय और मेहनत दोनों की बचत होगी। हरियाणा सरकार फर्रुखनगर के बाद ये मशीन पूरे प्रदेश में लगाने की योजना पर भी काम कर रही है। अब समझते हैं ये Grain ATM मशीन कैसे काम करती है। यह स्वचालित मशीन बैंक ATM की तर्ज पर कार्य करती है। यूनाइटेड नेशन के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के तहत स्थापित की जाने वाली इस मशीन को automated multi commodity grain dispensing machine कहा गया है और अनाज के मापतोल को लेकर इसमें त्रुटि ना के बराबर है और एक बार में ये मशीन 70 किलोग्राम तक अनाज 5 से 7 मिनट में निकाल सकती है। Grain ATM मशीन में टच स्क्रीन के साथ बायोमेट्रिक मशीन भी लगी है, जहां पर लाभार्थी को आधार या राशन कार्ड नंबर डालना होगा। बायोमेट्रिक से सुनिश्चित करने पर सरकार के द्वारा निर्धारित अनाज खुद ही मशीन के नीचे लगाए गए बैग में भर जाएगा। इस मशीन के माध्यम से अभी गेहूं, चावल और बाजरे का वितरण किया जा सकता है। आपका क्या मानना है हरियाणा सरकार की इस पहल के बारे में? क्या पूरे भारत में सरकार को इस तरह की Grain ATM मशीन लगाने पर विचार करना चाहिए? अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। साथ ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।